दोस्तों, पानी हमारे जीवन के लिए बहुत ज़रूरी है। हमारे शरीर के हर एक अंग के लिए पानी बहुत ज़रूरी होता है। शरीर में पानी की कमी कई अंगों को प्रभावित करती है, क्योंकि हमारा शरीर लगभग 70% पानी से बना हुआ है। पानी की कमी से डिहाइड्रेशन हो जाता है और ख़ास करके इन गर्मियों में ज़्यादा समस्या होती है। इसका असर पाचन तंत्र, किडनी, लीवर इन सभी पर पड़ता है। लेकिन पानी की कमी का सबसे पहले असर हमारे मस्तिष्क यानी कि ब्रेन पर पड़ता है। बिना पानी के मस्तिष्क की कोशिकाएं सिकुड़ने लगती हैं, बिल्कुल वैसे ही जैसे कोई फल सूख जाता है। कोशिकाओं के सिकुड़ने के कारण मस्तिष्क का आकार बदलने लगता है और मस्तिष्क ठीक तरीके से कार्य नहीं कर पाता है। अब चूंकि मस्तिष्क हमारे शरीर का कंट्रोल सेंटर है, इसीलिए मस्तिष्क का कार्य करना बेहद ज़रूरी है, अन्यथा अन्य अंग भी ठीक तरीके से कार्य नहीं कर पाएंगे। आपके मस्तिष्क को जब पानी की ज़रूरत होती है तो वो कुछ संकेत देता है। आमतौर पर रोज़मर्रा के जीवन में हम कई ऐसे संकेत महसूस करते हैं, लेकिन उसे नज़रअंदाज कर देते हैं। चूँकि आजकल गर्मियों का मौसम है और संभव है कि आप हर समय पानी न पी पा रहे हों, इसीलिए हम आपको बता रहे हैं पांच ऐसे संकेतों के बारे में जिनका अर्थ है कि आप के मस्तिष्क को तुरंत पानी की ज़रूरत है। इन संकेतों के दिखते ही आप बिना देरी किए एक गिलास पानी ज़रूर पी लीजिए ताकि मस्तिष्क सामान्य हो सके, नहीं तो आपकी मुश्किलें बढ़ जाएंगी। तो इसीलिए वीडियो को बिना स्किप किए हुए अंत तक जरूर देखिए, क्योंकि हम आपको बताने जा रहे हैं कब कब आपको पानी तुरंत पी लेना चाहिए। नमस्कार, आप देख रहे हैं jiwanjinekikla। आइए सबसे पहला जानते हैं स्थिति कौन सा है। आंखों के आगे कुछ सेकंड के लिए अंधेरा छाना। जी हाँ, कई बार जब आप काम में बिजी होते हैं तो आपको पानी पीने की भी फुर्सत नहीं मिलती है, लेकिन इस बीच अगर आपको आंखों के आगे एक सेकंड से भी कम समय के लिए अंधेरा जैसा छाया हुआ नजर आए, कैमरे का फ्लैश देखने के बाद ऐसा होता है, आप अक्सर महसूस करते होंगे, वैसा लगे तो आप समझ लें कि ये इस बात का इशारा है कि आपके मस्तिष्क को अभी तुरंत पानी की ज़रूरत है। ऐसा संकेत दिखने पर आपको तुरंत काम छोड़ करके एक गिलास पानी पीना चाहिए। जब आप ध्यान से कार्य कर रहे होते हैं तो आपकी आंखों को कंट्रोल करने वाला मस्तिष्क का हिस्सा सबसे सक्रिय होता है। जब मस्तिष्क को थोड़ा रेस्ट या फिर पानी की ज़रूरत होती है तो ब्रेन एक्टिविटी अचानक रुक जाती है और आपको अंधेरा सा दिखाई देता है। तो इसे समझना बहुत ज़रूरी है। तुरंत एक गिलास पानी पीजिए इस स्थिति में। दूसरी स्थिति है दिमाग ठीक से न चलना। जी हाँ, कई बार आप किसी काम के दौरान किसी समस्या को सुलझाने का भरसक प्रयास करते हैं, लेकिन आपको महसूस होता है कि आपका मस्तिष्क ठीक तरीके से कार्य नहीं कर रहा है। वहीं पर पढ़ाई के दौरान कई बार सामने लिखी हुई चीज़ आप हर बार गलत पढ़ते हैं, ये भी स्लो ब्रेन एक्टिविटी का संकेत होता है। अगर आपके साथ ऐसा हो रहा है तो समझ लीजिए कि मस्तिष्क को तुरंत थोड़ा रेस्ट और पानी की ज़रूरत है। आप एक गिलास पानी पीजिए और दो से तीन मिनट आंख को बंद करके बैठ जाइए, फिर आप पाएंगे कि आपका ब्रेन ज़्यादा बेहतर तरीके से समस्या को सुलझा पा रहा है।
इसके अलावा चीज़ों या बातों को तुरंत भूल जाना। जी हाँ, डिहाइड्रेशन यानी कि पानी की कमी आपके ब्रेन फंक्शन को पूरी स्पीड से कार्य करने से रोकती है। यही कारण है कि कई बार आप बिल्कुल आसान सी बात को पाँच से दस मिनट बाद ही भूल जाते हैं। वैसे तो ये समस्या किसी मानसिक बीमारी का भी संकेत हो सकती है जिसे शॉर्ट टर्म मेमोरी लॉस कहते हैं, लेकिन अगर ऐसा कभी-कभार होता है, खास करके जब आप पढ़ाई या फिर ऑफिस से संबंधित कोई चीज़ याद रख रहे हों, तो समझ लीजिए कि आपको पानी की ज़रूरत है, तुरंत पानी पी लीजिए। इसके अलावा सिर दर्द, सिर दर्द एक आम समस्या है वैसे तो, जिसे हम कभी भी पानी की कमी से जोड़ करके नहीं देखते हैं। कारण यह है कि हमें सिखा दिया गया है कि सिर दर्द हो तो दर्द निवारक गोली खा लो। कई बार आपको वास्तव में दर्द निवारक गोली की नहीं बल्कि सिर्फ और सिर्फ पानी की ज़रूरत होती है, क्योंकि सिर दर्द का मूल कारण ही पानी की कमी होता है। ऐसे में गोली खाने के लिए जब आप पानी पीते हैं तो आपको आराम मिल जाता है और आपको लगता है कि गोली ने असर किया है। इसीलिए काम करते हुए या पढ़ाई के दौरान जब आप अपने ब्रेन का ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हों, तब अगर आपको सिर दर्द होता है तो सबसे अच्छी बात यह होगी कि आप एक गिलास हल्का ठंडा पानी पी लीजिए। ऐसे समय में सिर दर्द का कारण मस्तिष्क में ऑक्सीजन की कमी हो सकती है और पानी में ऑक्सीजन भी होता है और आपको मिल जाता है, इसलिए आप फिट हो जाते हैं। इसके अलावा निगेटिव मूड, जी हाँ, मस्तिष्क ही हमारे मन को भी कंट्रोल करता है, इसीलिए कई बार शरीर के अलावा मन में दिखने वाले विकार भी पानी की कमी का संकेत हो सकते हैं। पानी की कमी से न्यूरोट्रांसमीटर्स और हार्मोन्स ठीक से कार्य नहीं करते हैं, इसीलिए अगर आपके मस्तिष्क को पानी की कमी हुई है तो संभव है कि आप नकारात्मक तरीके से सोचने लगेंगे। इसलिए जब भी आपके मन में नकारात्मकता आए तो एक गिलास पानी पीजिए और ब्रेन को थोड़ा रेस्ट दीजिए। तो इस प्रकार से जब भी आपको ये संकेत दिखें तो तुरंत एक गिलास पानी पी लेना चाहिए। ये आज की वीडियो रही, उम्मीद करते हैं आपको वीडियो बहुत पसंद आई होगी। ऐसी ही नई वीडियोज के लिए चैनल को SUBSCRIBE करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि नई वीडियो जब भी हम लाएं नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। लाइक कीजिए वीडियो को पसंद आया तो शेयर कीजिए व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, फैमिली मेंबर और दोस्तों के साथ, ताकि उनको एक बेहतर जानकारी मिल सके। फिलहाल आज के इस वीडियो को इतना ही रखते हैं, विदा लेते हैं आज के इस वीडियो से। जुड़ेंगे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।